फ्रेंड्स, आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ Snapdragon 6 Gen 1 versus Snapdragon 7s Gen 2 का। तो देखते हैं कि क्या आज वाकई में ये दोनों प्रोसेसर सिमिलर प्रोसेसर हैं। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. अनाउंस डेट को देखा जाए तो 6 Gen 1 अनाउंस किया गया था सितंबर 2022 में, 7S Gen 2 सितंबर 2023 में अनाउंस किया गया था। एक साल बाद अनाउंस किया गया है 7S Gen 2, तो थोड़ा मॉडिफिकेशन तो किया गया है। क्लास की बात करें तो यहाँ पे मिड रेंज क्लास में दोनों ही प्रोसेसर आते हैं। एंड अगर मॉडल नंबर को देखा जाए तो 6 Gen 1 है का मॉडल नंबर है S M six four five zero, seven S Gen two का मॉडल नंबर है S M seven four three five A B. यहाँ पे आप दोनों ही प्रोसेसर जो देखने को मिलेंगे अलग अलग फ़ोन पे, ये आपको रियलमी के फ़ोन पे देखने को मिलेगा Realme 12 Pro पे, एंड यहाँ पे 7S Gen 2 आपको देखने को मिलेगा POCO X6 पे। इसके टीडीपी वैल्यू को भी देख लिया जाए तो टीडीपी वैल्यू यहाँ पे आपको 7 वॉट की देखने को मिलेगी, जबकि यहाँ पे 7S Gen 2 का जो टीडीपी वैल्यू है ये 5 वॉट का देखने को मिलेगा। अब बताता हूँ आर्किटेक्चर। तो दोनों ही जो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। 6 Gen 1 में यहाँ पे 4 एंड 4 का क्लस्टर होगा, 4 कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक होंगे कॉर्टेक्स A78 के साथ। वहीं पे 4 जो है बैटरी एफिशिएंसी के कोर हैं 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 support के साथ आते हैं। एंड अगर 7S Gen 2 को देखा जाए तो यहाँ पे 4 कोर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A78 होंगे, 4 कोर 1.95 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे भी 4 एंड 4 कॉर्टेक्स A78 के सपोर्ट के साथ आ रहा है, 4 परफॉर्मेंस का core and 4 battery efficiency का कोर देखने को मिलेगा। डिफरेंस यहाँ पे ये है कि 7S Gen 2 में जो आता है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड रहेगी, जबकि यहाँ पे 6 Gen 1 में 2.2 की है। एंड इसकी जो बेस फ्रीक्वेंसी है बैटरी एफिशिएंसी वाली वो 1.8 पे है 6 Gen 1 की, वहीं 7S Gen 2 की 1.95 है। यहाँ पे सारी फ्रीक्वेंसी यहाँ पे 6 Gen 1 से बेटर होती है 7S Gen 2 की, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। वहीं पे इसका टीडीपी वैल्यू भी 5 वॉट है, तो यहाँ पे भी इससे कुछ इफेक्ट देखने को मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो Snapdragon 6 Gen 1 जो है वो 2200 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहेगा। वहीं पे Snapdragon 7S Gen 2 जो है वो 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहेगा, प्लस 200 मेगाहर्ट्ज़ की इसकी टर्बो फ्रीक्वेंसी रहती है, मतलब परफॉर्मेंस वाली फ्रीक्वेंसी रहती है, तो परफॉर्मेंस पे इंपैक्ट भी पड़ता है। अगर बात करें यहाँ पे फैब्रिकेशन की, तो फैब्रिकेशन आपको पता है कि जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है वो प्रोसेसर उतना ही बेटर होता है। तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं यहाँ पे 4 नैनोमीटर सैमसंग बेस्ड टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं। यहाँ पे जो 6 Gen 1 है इसमें काफ़ी मैनेज किया गया है थ्रॉटलिंग, एंड उससे भी ज़्यादा मैनेज किया गया है 7S Gen 2 में। इसमें थ्रॉटलिंग काफ़ी कम होती है, नहीं तो सैमसंग वाले जितने भी चिपसेट आते हैं वहाँ पे आपको जो देखने को मिलती है वो थ्रॉटलिंग काफ़ी हाई हो जाती है।
अब बात करते हैं यहाँ पे जीपीयू की। तो जीपीयू में आपको जो देखने को मिलेगा 6 Gen 1 में वो है एडनो 710, जो कि थोड़ा कम ऑप्टिमाइज्ड है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें जो गेमिंग ग्राफिक्स सपोर्ट आता है, थ्री डी बेंचमार्क स्कोर आता है, वो as compare to 7S Gen 2 के काफ़ी कम है। एंड 7S Gen 2 में भी यही आता है एडनो 710। तो अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ three D benchmark and gaming graphics test, तो आप उसे आइडिया लगा पाएंगे। एंड इसका भी आर्किटेक्चर तो वही है एडनो 700। बात की यहाँ पे जीपीयू फ्रीक्वेंसी की, तो Snapdragon 6 Gen 1 जो आपको 900 तक क्लॉक देखने को मिल सकता है एंड 7S Gen 2 ये 940 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहता है। उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये मैंने नंबर लिया है 900 हो सकता है। फ्लोटिंग पॉइंट नंबर को देखा जाए तो 6 Gen 1 का जो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है वो 500 के ऊपर रहेगा और बोल सकते हैं कि 800 दोनों का ही हो सकता है। यहाँ पे 7S Gen 2 के चांसेस हैं कि ये 1000 को टच कर ले। बात करते हैं मेमोरी टाइप की, तो मेमोरी टाइप में यूजली मैं यहाँ पे RAM type and RAM frequency ही बताता था, बट यहाँ पे मैंने देखा डिफरेंस की मैक्सिमम बैंडविड्थ रैम के वो डिफरेंस आ रहा है, इसलिए मैंने इसे भी इंक्लूड कर लिया। तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन जो सपोर्ट करता है 6 Gen 1 वो L P D D R five three thousand two hundred megahertz की स्पीड एंड इसकी मैक्सिमम बैंडविड्थ रहेगी 22 गीगाबिट्स पर सेकेंड की। वहीं पे जो Snapdragon 7S Gen 2 का है वो उसमें भी आपको L P D D R five मिलता है, रैम फ्रीक्वेंसी 3200 मिलता है। यहाँ तक तो सब कुछ मामला सही था, बट यहाँ पे मैक्सिमम बैंडविड्थ में डिफरेंस है कि मैक्सिमम बैंडविड्थ यहाँ पे 7S Gen 2 का 25.6 गीगाबिट्स पर सेकेंड आ रहा है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस में यहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट जरूर देखने को मिलेगा। स्टोरेज टाइप सपोर्ट की बात करें तो दोनों ही प्रोसेसर का मैक्सिमम कैपेबिलिटी जो है वो UFS 3.1 का है। गेमिंग ग्राफिक्स में यहाँ पे जो Snapdragon 6 Gen 1 का मैंने डेटा लिया है वो Realme के 12 Pro से लिया है एंड 7S Gen 2 का मैंने लिया है POCO X6 से। एंड अगर बात करें फ्री फायर मैक्स की तो दोनों ही प्रोसेसर का मैक्सिमम फ्रेम रेट यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 60 आपको मिल जाएगा। मैक्सिमम ग्राफिक्स भी आपको जो मैक्स हाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड अगर वही देखा जाए BGMI को दोनों ही प्रोसेसर स्मूथ प्लस एक्सट्रीम का ऑप्शन शो करते हैं, मतलब 60 FPS यहाँ पे अनलॉक देखने को मिलेगा। एंड अगर ग्राफिक्स मैक्सिमम की बात की जाए तो 6 Gen 1 में HDR के साथ एक्सट्रीम का ऑप्शन आता है, जबकि 7S Gen 2 में अल्ट्रा HDR के साथ अल्ट्रा का ऑप्शन आता है। यहाँ पे अगर कॉल ऑफ ड्यूटी को देखा जाए तो इसमें भी बाय डिफॉल्ट 60 का FPS आ जाता है। यहाँ पे जो ग्राफिक सपोर्ट जो है वो 6 Gen 1 में हाई के साथ मैक्स रहेगा, जबकि 7S Gen 2 में वेरी हाई के साथ मैक्स रहता है। तो बेटर इन गेम ग्राफिक्स का जो सपोर्ट देखने को मिलेगा वो 7S Gen 2 में है, वेरी हाई के साथ मैक्स आता है इधर। एंड यहाँ पे तो आपको इधर ही बेटर देखने को मिलेगा 6 Gen 1 में, because extreme है HDR पे, एंड इधर आपको HDR पे अल्ट्रा का ही सपोर्ट मिल रहा है, मतलब HDR पे 40 FPS and इधर HDR पे 60 FPS मिल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे बताता हूँ वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक। तो दोनों ही प्रोसेसर यहाँ पे सिमिलर है, four K at the rate thirty F P S का वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक करते हैं। दोनों का डिस्प्ले रेजोल्यूशन भी सिमिलर है, two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels वाला है। दोनों के पास NPU भी I think similar ही होना चाहिए और हो सकता है कि 7S Gen 2 में इंप्रूवमेंट किया गया हो, तो यहाँ पे ये एक थोड़ा डाउट है because कहीं मेंशन नहीं किया गया था। एंड अगर बात की यहाँ पे कनेक्टिविटी की, तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो 5G support के साथ आते हैं। 4G connectivity में दोनों के पास LTE Cat 18 दिया गया है, ब्लूटूथ 5.2 की टेक्नोलॉजी वाईफाई में 6 का सपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ के मामले में कनेक्टिविटी में दो-, दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो सिमिलर प्रोसेसर है।
बेंचमार्क में Geekbench 6 का नंबर बताता हूँ तो आपको आइडिया लगेगा कि दोनों ही प्रोसेसर के बीच में कितना डिफरेंस हो रहा है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो डिफरेंस था वो उसकी फ्रीक्वेंसी ही थी, बाकी सब कुछ अभी तक सिमिलर देखने को मिला है एंड रैम की बैंडविड्थ थोड़ा डिफरेंस देखने को मिला है। तो जो सिंगल को परफॉर्मेंस है Snapdragon 6 Gen 1 का वो 945 है, वहीं पे 7S Gen 2 का 1017 है। तो स्लाइटली बेटर आता है 7S Gen 2, 200 megahertz की इसकी टर्बो फ्रीक्वेंसी मतलब परफॉर्मेंस वाली बेटर थी एंड यहाँ पे 1.95 का बैटरी एफिशिएंसी वाले कोर दिए गए थे जो कि 1.8 से बेटर है। तो थोड़े नंबर बेटर हो जाते हैं। वैसे यहाँ पे तो परफॉर्मेंस स्कोर में सिंगल कोर ही काउंट करना था तो 2.2 को ही लिख चलते हैं। और अगर मल्टी कोर को देखा जाए तो Snapdragon 6 Gen 1 2768 का स्कोर करेगा एंड 7S Gen 2 यहाँ पे 2950 का स्कोर करता है। Antutu बेंचमार्क नंबर को देखते हैं तो यहाँ पे Antutu बेंचमार्क में जीपीयू को भी काउंट करते हैं एंड रैम को भी काउंट करते हैं। तो जो 6 Gen 1 है यहाँ पे स्कोर करेगा 5,79,000 का एंड जो 7S Gen 2 है ये 5,82,000 का स्कोर करेगा। स्लाइटली बेटर और बोल सकते हैं दोनों ही प्रोसेस सेम ही तो हैं। अब देखा जाए यहाँ पे थ्री डी बेंचमार्क स्कोर को तो 6 Gen 1 का जो स्कोर आता है वो 2368 आता है। यहाँ पे स्कोर मुझे काफी कम लगा because Adreno का 710 ईजिली 3500 के ऊपर स्कोर कर सकता है। एंड यहाँ पे इसके मैंने प्रीवियस जो प्रोसेसर देखे थे उसमें आपको जो स्कोर देखने को मिला है वो 4000 क्लोज देखने को मिला था। वहीं पे Snapdragon 7S Gen 2 में जो स्कोर देखने को मिलता है वो 3032 का ही रह जाता है। वैसे इसमें भी स्कोर ये थोड़ा बेटर आना चाहिए था बट यहाँ पे स्कोर 3032 का ही रहा। तो लेकिन यहाँ पे 6 Gen 1 से तो बेटर है, जबकि दोनों में आपको देखने को मिलेगा एड्नो का 710 जीपीयू। तो अब देखा जाए कंक्लूजन में कौन सा प्रोसेसर कितना बेटर हुआ। एक्चुअल देखा जाए तो दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर ही प्रोसेसर हैं, छोटी छोटी जगह इंप्रूवमेंट किया गया है एंड थोड़ा थोड़ा परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट किया गया है। एंड अगर बात यहाँ पे परफॉर्मेंस की तो Snapdragon 6 Gen 1 जो है वो 43 स्कोर करेगा आउट ऑफ 100 एंड यहाँ पे 7S Gen 2 जो है 45 स्कोर करता है। यहाँ पे थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस इसलिए निकल के आ रहा है क्योंकि इसकी सारी फ्रीक्वेंसी बेटर थी एंड यहाँ पे आपको जो रैम बैंडविड्थ देखने को मिली थी वो भी बेटर थी। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो गेमिंग ऑप्टिमाइजेशन में 7S Gen 2 better रहता है 6 Gen 1 से, तो यहाँ पे आपको इसको स्कोर देखने को मिलेगा 50। थ्री डी बेंचमार्क भी यही बोलता है कि यहाँ पे 7S Gen 2 better है 6 Gen 1 से, बट यहाँ पे दोनों ही प्रोसेसर में तो आता है एडनो का 710। तो अगर आप एडनो 710 को लेकर चलते हैं ऑन पेपर तो दोनों ही प्रोसेसर गेमिंग के मामले में सिमिलर ही हैं। देखते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ, तो बैटरी लाइफ के मामले में भी दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर रहेंगे। 4 nanometre Samsung based technology के साथ आते हैं तो यहाँ पे भी आपको परफॉर्मेंस सिमिलर ही देखने को मिलेगी। बट मुझे जहाँ तक लगता है और मैंने जहाँ तक रिव्यू को देखा है उसमें 7S Gen 2 थोड़ा कम थ्रोटल किया है 6 Gen 1 के कंपेयर में। एंड अगर बात की यहाँ पे Tech Room स्कोर की तो कौन सा प्रोसेसर में कितना डिफरेंस आ रहा है, एक ही दो डिफरेंस था जो कि 7S Gen 2 को थोड़ा बेटर बना रहा है। 6 Gen 1 का ओवरऑल स्कोर 50 आउट ऑफ 100 रहेगा, वहीं पे 7S Gen 2 का 52 आउट ऑफ 100 रहेगा और बोल सकते हैं 51 आउट ऑफ 100 रहेगा।
क्योंकि यहाँ पे एक ही दो चीज़ बेटर थी 7S Gen 2 में। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये था कि 7S Gen 2 जो है बेटर ऑप्टिमाइज करके लाया गया है, 6 Gen 1 को इंप्रूव करके 7S Gen 2 बनाया गया है, ऐसा मैं बोल सकता हूँ। यहाँ पे इसकी बैंडविड्थ बढ़ाई गई है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाई गई है एंड ऑप्टिमाइजेशन पे भी काम किया गया है। तो 7S Gen 2 एक इंप्रूव्ड वर्जन है 6 Gen 1 का। वैसे अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं तो अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि जो भी मेरी वीडियो देखने आ रहा है उसकी हेल्प हो सके। या फिर अगर आप प्रोसेसर को बाई करना चाहते हैं तो मैंने Amazon Affliate link दी है डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से बाई कर सकते हैं रिलेटेड स्मार्टफोन को। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.